Pakistan की 10 सबसे खूबसूरत जगहें जिन्हें देखकर आपको यकीन नहीं होगा। नंबर 10, नाल्टर वैली, Pakistan. ये घाटी Pakistan के सबसे खूबसूरत स्थान में से एक है। जी हां, नाल्टर घाटी Pakistan का प्रमुख अट्रैक्टिव पर्यटन स्थल है। आपको बता दें, ये घाटी अपनी रंगीन झीलों के लिए प्रसिद्ध है और यह घाटी सबसे स्वादिष्ट आलू के लिए भी जानी जाती है। जी हाँ, यहाँ पर बड़े पैमाने पर आलू की खेती की जाती है। बता दें, इस घाटी पर झील के साथ साथ चारों तरफ हरे भरे घास के मैदान है, जो यहाँ की खूबसूरती में चार चांद लगा देते हैं। नंबर 9, Hingol national park, Balochistan. Hingol national park Pakistan के बलूचिस्तान में है और यह पार्क 6000 वर्ग किलोमीटर से भी ज्यादा में फैला हुआ है। इसमें अविश्वसनीय रूप से अनोखी चट्टानें, विशाल घाटियां, कई तरह के जानवर और यहाँ तक कि एक मिट्टी का ज्वालामुखी भी है। इसके अलावा इस नेशनल पार्क का एक हिस्सा समुद्र तट से सटा हुआ है, जो इसकी अन्य सभी संपत्तियों में समुद्र को भी जोड़ता है। हालांकि यह नेशनल पार्क काफी ज्यादा खूबसूरत है और यहाँ पर कई प्राकृतिक खूबसूरत चीजें मौजूद हैं और यह पार्क आपको मंगल ग्रह जैसी लगेगी। नंबर 8, अट्टाबाद झील। यह झील Pakistan के सबसे खूबसूरत जगहों में से एक है और इस झील को Pakistan के सबसे खूबसूरत टूरिस्ट प्लेस में से भी एक माना जाता है। अट्टाबाद का जन्म सन 2010 में हुए एक बड़े भूस्खलन की त्रासदी से हुआ था। हुंजा नदी का प्रवाह अवरुद्ध हो गया था और इसके परिणाम स्वरूप इस प्रसिद्ध झील का निर्माण हुआ। इसका चमकीला नीला फिरोजा पानी इसे Pakistan की सबसे खूबसूरत जगहों में से एक बनाता है। नंबर 7, नीलम वैली। नीलम वैली Pakistan में घूमने वाली जगहों में से एक शानदार जगह है जो Pakistan के सबसे फेमस टूरिस्ट प्लेसेस में से एक है। जी हां, यहाँ पर हर दिन हजारों की तादाद में पर्यटक घूमने के लिए आते हैं क्योंकि यह घाटी काफी ज्यादा खूबसूरत है और यह घाटी आजाद कश्मीर में स्थित है। आपको बता दें, इस घाटी में हरे भरे पहाड़, खूबसूरत धाराएं और प्राकृतिक झरने मौजूद है जो इस वैली की खूबसूरती को बढ़ावा देती है। और आप जब भी Pakistan घूमने के लिए जाना तो नीलम वैली को एक बार जरूर घूमना। नंबर 6, व्हाइट पैलेस स्वाट। इस पैलेस को सफेद महल के नाम से भी जाना जाता है। आपको बता दें, यह महल Pakistan के मिंगोरा शहर से लगभग 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस पैलेस का निर्माण सन 1941 में किया गया था और इस पैलेस के आसपास की एरिया काफी ज्यादा खूबसूरत है। जी हां, इस पैलेस के आसपास भरे भरे पेड़ पौधे और खूबसूरत पहाड़ मौजूद है और इन खूबसूरत पहाड़ों के बीच रात के समय में यह सफेद महल चांद जैसा दिखता है। नंबर 5, कलाश वैली। यह जगह काफी ज्यादा खूबसूरत है। यहाँ पर रहने वाले लोग भी बहुत ही खूबसूरत जीवन जीते हैं। जी हाँ, यह लोग पूरी तरह से नेचर के साथ अपनी जिंदगी बिताते हैं और आपको बता दें, यहाँ के लोग कालाश भाषा बोलते हैं और इस क्षेत्र को कलश देश के नाम से भी जाना जाता है। ये जनजाति Pakistan की सबसे कम अल्पसंख्यकों की श्रेणी में गिनी जाती है। Pakistan के शहरों से दूर बसी इस घाटी में जीवन बेहद ही अलग है और अगर आप यहाँ इस घाटी पर घूमने के लिए आएंगे तो आपको ऐसा एहसास होगा कि आप किसी अलग ही दुनिया में आ चुके हो। नंबर 4, शाहजहां मस्जिद। ये मस्जिद Pakistan की सबसे खूबसूरत मस्जिदों में से एक है जिसे जामिया मस्जिद के नाम से भी जाना जाता है। आपको बता दें, इस मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने सोलह में करवाया था, जो कि Pakistan के सिंध प्रांत के थट्टा शहर में स्थित है। और इस मस्जिद के अंदरूनी हिस्से को नीले और बलुआ पत्थर के रंगों से सजाया गया है, जिस वजह से यह मस्जिद बाहर से खूबसूरत दिखने के साथ साथ अंदर से भी काफी ज्यादा खूबसूरत दिखती है। नंबर तीन, रानी कोट फोर्ट। यह किला Pakistan के सिंध प्रांत में स्थित एक ऐतिहासिक किला है, जिसे दुनिया का सबसे बड़ा किला भी माना जाता है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस किले की परिधि लगभग 26 किलोमीटर है, जो काफी ज्यादा है। रानी कोट किला Pakistan के सबसे प्रमुख और अट्रैक्टिव टूरिस्ट प्लेस में से एक है और Pakistan में घूमने के लिहाज से आने वाले पर्यटक इस किले को देखने के लिए जरूर आते हैं, क्योंकि यह किला Pakistan के सबसे ऐतिहासिक किलों में शामिल होने के साथ साथ काफी ज्यादा खूबसूरत भी है। नंबर दो, मुबारक विलेज। मुबारक गांव Pakistan के कराची में स्थित है और यह गांव वहां का दूसरा सबसे बड़ा गांव भी है जो कि मछुआरों के लिए जाना जाता है। आपको बता दें, यह गांव बलूचिस्तान की सीमा के विपरीत सुनहरे और फिरोजा के दृश्य को स्पष्ट करता है और शहर की भीड़ भाड़ एरिया से दूर यह गांव काफी ज्यादा शांत जगह है। और जब आप यहां पर आएंगे तो आप इस जगह के दीवाने हो जाएंगे। जी हां, यह जगह शहर के शोर शराबा से बिल्कुल अलग शांत जगह है, जो कि प्रकृति के बिल्कुल करीब होने का एहसास दिलाती है। नंबर एक, दियोसाई नेशनल पार्क। 4117 मीटर की ऊंचाई पर स्थित यह विशाल पठार पृथ्वी पर दूसरा सबसे ऊंचा पठार है और यहां केवल गर्मियों के दौरान ही पहुंचा जा सकता है। फैले हुए हरे भरे घास के मैदान, बर्फ से ढकी चोटियां और चमकती नीली झीलें इस खूबसूरत जगह की यात्रा करने वाले आगंतुकों का स्वागत करती हैं और इन्हीं सब प्राकृतिक चीजों की वजह से ही इस नेशनल पार्क को Pakistan के सबसे खूबसूरत पर्यटन स्थलों में से एक माना जाता है। अब यहां तक वीडियो देख ली है तो फिर वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।